कैसे आप लोग ठीक है ओके यह कुस्टन आपर बोर्ट पर लिखा हुआ है यह आ चुका है आपके सीवेसी में 2016 में ठीक है इस कुस्टन का बार्बर पढ़िए ते लेंध ब्रेथ और हाइथ और रूम और सब पर हाइट दिया हुआ है लेंध ब्रेथ और हाइट दिया हुआ है रूम कर उतल दिया हुआ है तो यह कहने कि क्या मतलब है कि आप वो रूट लोग इससे की मतलब रूम को एग्जैक्ली मेजर किया सकता है हम तो कोई भी मीटर स्केल लेकि किसी से भी मेजर कर सकते है मेरा फोकस यहां है कि यह कहरे एक्जैक्टली मतलब मुझे डेसिमल में नहीं चाहिए आपको एक मेजर्मिंट लो जिसमे कि हम चाहे वो लेंथ हो चाहे ब्रेथ हो है हॉख है हमें पॉइंट में नहीं चाहिए हमें डेसिमल नहीं चाहिए हमें ग्जैक्टली चाहिए ठीक है यह जो exactly है इस question में इसका importance है यानि आपको वो road लेना होगा जिससे length हो गया, breadth हो गया and height हो गया तीनों का measurement exactly divisible हो कोई decimal, कोई fraction नहीं यानि तीनों का highest common factor clear है question tough नहीं होता है, यह round round रूमाते है ठीक है यानि आपसे pusha जा रहा है तीनों का highest common factor यानि सीधा simple है अब आपको scf pusha जा रहा है एक चीज और इन्होंने 8 meter और 80 centimeter में दिया हुआ ठीक है, तो हम इसको क्या करते है centimeter में ले लेते है calculation में असान हो रहेगा तो 8 meter 50 centimeter यह क्या दिया हुआ है length इसको हम लिख सकते है मतलब 1 meter में 100 centimeter यह है 850 centimeter अच्छा दूसरा आपका breadth आप इसको L दे दिजे इसके बाद B दे दिजे breadth आपका 6 meter 25 centimeter है यानि आप इसको 6 to 5 centimeter लिख सकते है ठीक है फिर height height को हम S दे देते है height आपका 4 meter 75 centimeter यानि 4 meter 75 centimeter है यानि यह हो जाएगा आपका 4, 7, 5 centimeter अब यह तीनों का एक ही unit आगिया तीनों का unit आगिया अब आपके लिए SCF निकालना असान होगा अब SCF SCF से पहले हमे तीनों का factor करना होगा तो आप इसको factor किजिए जैसे 850 का 850 का किजिए factor तो यह 5 से होगा तूसरे भी होगा 24, 25 फिर 5 से लिजे ठीक है यह होगा इसका 850 का अब हम 625 का लेते है अब यह से यह 2 से divisible नहीं होगा और यह 3 से भी नहीं है तो यह सीदा 5 से होगा ठीक है यह यह 5 5 यह लास्ट कौन सा है 475 475 तो इसके लिए यह भी 3 से नहीं होगा 3 बंजर नहीं सिधा 5 से 5 नहीं 45 फिर 5 से 19 ठीक है तो आप 850 को यहां पर लिख सकते हैं आप यहां पर 850 को लिख सकते हैं 2 इंटो 5 स्क्वार इंटो 17 और 625 को अपर लिख सकते हैं 5 to the power 4 ठीक है और यह आपका 475 475 इसको अपर लिख सकते हैं 5 स्क्वार इंटो 19 हमने क्या किया सब को सिंप्लिफाइ कर दिया प्रोटक्ट के फॉर्म में ठीक है और यह फर्दर नहीं हो सकता है तो आप से पुछा जा रहा है कि वो कौन सा मेजर्मेंट होगा जिससे आप कंप्रिटली मतलब एक्जैक्टली नहीं प्रेक्सन में नहीं चाहिए न बेंटसिवल में नहीं चाहिए आप उससे एक्जैक्टली मेजर कर सकते हो तो आप एक ही चीज दिखाई दे रहा है 5 स्क्वाईर फायग तो दिबाव झाय पन्य थे 5 स्क्वाईर çaे यहां पर 5 स्कॉयर है यानि, तीनों का HCF, हाइस्ट कॉमन फेक्टर, हाइस्ट कॉमन फेक्टर देखो, 2 इसमें ही नहीं, 17 ही नहीं, तो आपका HCF क्या हो जाएगा, HCF, मैं सिधा लेंद्ध, बिर्थ, एंद हाइट हर जाता हूँ, यह आपका हा रहा है, 5 स्कॉयर, यानि 25 से तो वो रॉड जिसका लेंद्ध आपसे पुछा जा रहा है, हो है 25 सेंटीमिटर, यानि 25 सेंटीमिटर का रॉड लेंद्ध लेंद्ध हाइट को exactly without decimal, without fraction, measure कर सकता हूँ, clear है, अब आप इसको क्या करेंगे, सब्सक्राइब कीजिए, सब्सक्राइब करने से निव वीडियो क अपडेट आपको मिलता रहेगा, लाइक भी कीजिए, सेर भी कीजिए